इस्राइल के साथ 50 करोड अमेरिकी डॉलर के मिसाइल सौदे से भारत सरकार के हट जाने की वजह से भारतिये थाउजियों के पास पाकिस्तानी सेना की तुलना में कम ताकत रह गई है भारतिये सेना के सूत्रों ने NDTV को बताया की पाकिस्तान के पास अपने इंफेंट्री सानिकों के लिए पोर्टेबल एंटी टैंक मिसाइले हैं जो 3-4 किलोमीटर दूर मौजूद भारतिये टैंकों और बंकरों को निशाना बना सकती हैं जबकि भारत के पास इसी तरह की जो मिसाइले हैं उनकी मारक्षमता सिर्फ न 2 किलोमीटर है 1600 स्पाइक स्पाइक इंटी टैंक गाइडेड मिसाइले खरीदने के लिए हो रही बाचीत काफी आगे पहुँझाने के बाद भारत इस सौडे से हट गया है क्यूंकि वे हसेना की ताकत को बढ़ाने वाली मिलती जोलती मिसाइलों को देश में विक्सित तथा निर्मित करन की खातिर प्रधानमंतरी नरेंद्र मोधी की पहल पर जोड दिया जा सके स्पाइक ऐसी फायरंट और गेट मिसाइल है जो टेंकों जैसे चलते फिरते टार गेट को भी निशाना बना सकती है यह सक्षम मिसाइल दागे जाने के बाद खुद बखुद टार गेट का पीछा क मिसाइलों के घरी लूसंस करण का इस्तिमाल करते हैं जो मौझूदा वक्त में भारतिये सेना के पास मौझूद मिसाइलों की तुलना में लगभग दोगुनी दूरी तक वार कर सकती हैं पाकिस्तानी इंफैंट्री के पास अमेरिका निर्मित तो मिसाइले भी हैं जो इसस वक्त भारतिय सेना का प्रमुक टैंक पॉर्मेशन है बखतर शिकन की रेंज तीन से चार किलोमीटर के बीच है पाकिस्तानी तो मिसाइलें जो कभी अमेरिकी सेना का प्रमुक हातियार हुआ करती थी चार किलोमीटर दूर मौजूद निशानों को भेद सकती हैं और आक्रमता सिर्फन दो किलोमीटर है पिछले साल भारत ने इस्राइली राफेल के साथ स्पाइक मिसाइलों के लिए सौडे पर बाचीत पूरी कर ली थी और उसके तहत मिसाइलों का निर्मान भारत में ही कल्याणी ग्रूप के साथ सहयोक्त उपकरम के अंतरगत किया जाना तथा उसके लिए कल्यानी ग्रूप ने हैदरबाद के निकट मिसाइल निर्मार नहीं काई भी स्थापित कर ली थी बहरहाल अब प्रदानमंत्री के मेक इन इंडिया कारिक्रम के तहट सरकार ने तये किया है कि सरकारी डिफेंट्स रिसर्च अंडेवलप्मेंट और्गेनाईजेशन डियार डियो को ही यह काम करने दिया जाए जिनका दावा है कि वेग चार साल के भीतर विश्वस्तरिय मिसा बहरतिय सेना के सूत्रों ने इंडिय टीवी को बताया कि मिसाइल के विकास की यह प्रक्रिया इंफेंट्री फॉर्मेशनों पर गंभीर असर डालेगी उनका कहना है कि इस स्वदेशी मिसाइल के विकास परीक्षन और सेना में तैनाती में चार साल से ज्यादा लगन सेना क को कताई अस्विकारे होगा